इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. Titan Tablet, type 2 diabetes mellitus के इलाज के लिए इस्तिमाल की जाने वाली दवा है. स्वस्थ आहार और नियमित व्यायाम के साथ इसे blood sugar level को नियंतरित करने के लिए इस्तिमाल किया जाता है. ये किड्नी की क्षती और अंधेपन जैसी diabetes की गंभीर समस्याओं को रोकने में मदद करता है. Titan Tablet को आम तोर पर तब निर्धारित किया जाता है जब आहार और व्यायाम या अन्य दवाएं अकेले blood sugar level को नियंतरित करने के लिए पर्याप्त साबित न हो. आपका डॉक्टर इसे अकेले या diabetes की अन्य दवाओं के साथ combination में दे सकता है. It can be taken with or without food इसे भोजन के साथ या बिना भोजन के लिया जा सकता है. दोज आपकी condition और blood sugar level पर निर्भर करेगी. डॉक्टर की सलाहनुसार ही इसका इस्तिमाल करें. अधिक्तम लाब पाने के लिए इसे रोज एक तैस समय पर ही लेना चाहिए. जब तक आपका डॉक्टर नहीं कहता तब तक दवा लेना बंद न करें. यह दवा आपके blood sugar के स्तर को नियंतरित करने और भविश्य में गंभीर जटलताओं से बचने में मदद करती है. इस दवा के सेवन के दौरान डॉक्टर द्वारा बताए गए डाइट और व्यायाम से जुड़े दिशानिर देशों का गंभीरता से पालन करें. आपकी जीवन शेली डाइबेटीज को नियंतरित करने में एक बड़ी भूमिका निभाती है. The most common side effects of this medicine are hypoglycemia and constipation. Hypoglycemia यानि की जैसे की हलका सिर्दर्द, चक्कराना, बेहोशी और मूँ सूखना के लक्षनों को पहचानना और इनसे निपटने के तरीके जानना आवशक है. आप शुगर या glucose candy साथ रखें और अगर आपको किसी लक्षन का अनुभव हो तो आप इसे ले सकें. अगर side effect नहीं जा रहे हूँ या आपको परिशान कर रहे हूँ तो अपने डॉक्टर से बात करें. इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको कभी भी kidney या hot की कोई बीमारी या pancreas से संबंधित समस्या हुई तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं. गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए. कुछान्य दवाएं जो आप ले रहे हैं, इस दवा के कार्य में हस्तक्षेप कर सकती हैं. इसलिए, यह सुनिश्चित करें कि आपके द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली सभी दवाओं की जानकारी आपके डॉक्टर को है. इस दवा का सेवन करते समय शराब को सीमित मातरा मिले क्यूकि इससे ब्लड शुगर के स्तर में कमी आने का जो खिम बढ़ सकता है. दवा सही तरीके से काम कर रही है इसकी जांच करने के लिए आपको किड्नी फंक्शन और ब्लड ग्लुकोज लेवल जैसे नियमिट टेस्टों की आवशक्ता पर सकती है. विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें। और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। झाँ झाँ है झाल